हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। NHM CHO भर्ती 2021 दोस्तों एनएचएम की तरफ से सीएचओ ऑफिसर की नई भर्ती लेकर आ चुका हूं। दोस्तों बता दें वैकेंसी की डिटेल्स जो है अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं एक्सपेक्टेड जो है 500 से 1000 पदों पर यह भर्ती होने वाली है। इसमें दोस्तों वैकेंसी बढ़ भी सकती है, लेकिन फुल नोटिफिकेशन आ चुका है। जब आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन होगा उस समय वैकेंसी की डिटेल्स जो है बताई जाएगी। तो अभी दोस्तों नई भर्ती आ चुकी है, ऑनलाइन यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। इसमें आप लोग 26 दिसंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो और आप लोगों का जो है 3 जनवरी 2022 को एग्जाम होगा और 5 जनवरी 2022 को रिजल्ट आने वाला है। साथ ही दोस्तों 28 दिसंबर को एडमिट कार्ड भी जारी किया जाएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों क्वालिफिकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या है, exam date, admit card date, result date, counselling date, सारी जानकारी मेंशन कर दी गई है। तो यह आपके लिए बहुत ही बड़ी खबर है। यह दोस्तों उत्तराखंड से भर्ती निकाली गई है, उत्तराखंड NHM CHO की भर्ती यहाँ पे आ चुकी है। तो दोस्तों इस वीडियो में ए टू जेड सारी जानकारी देंगे, नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करना है, फॉर्म को कैसे अप्लाई करना होगा, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो बनाई जाती हैं, लेकिन फॉर्म को कैसे अप्लाई करना होगा, नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करना है, इन सभी की जानकारी वे नहीं देते हैं, लेकिन मैं आपको सारी जानकारी दूंगा। तो चलिए सबसे पहले आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली वेबसाइट पर। देखिए दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना, आपको जो है इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो सबसे पहले देखिए हमने जो है ऑफिशियली वेबसाइट ओपन की है, आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो। Hemvati Nandan Bahuguna Uttarakhand medical education university Dehradun, ये दोस्तों वेबसाइट है, ऊपर चेक कर लो। नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको एक लिंक शो कर रहा है, यहाँ पे देखो apply for M L H P C H O exam 2021। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग फॉर्म को भी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों बता दें इस पेज का ये जो वेबसाइट है इसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट दोस्तों इस पेज पर आ सकती हो। इस पेज पर आने के बाद जो है न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकती हो और फिर जो है लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। बाकी ऊपर आप लोग देखोगे तो डाउनलोड का ऑप्शन शो कर रहा है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके क्या कर सकती हो, नोटिफिकेशन को, जो सीएचओ का नोटिफिकेशन है M L H P community health officer C H O का जो है नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकती हो। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जल्दी से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लो। चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर।
अभी आप लोग देखिए, बता दें तो यहाँ पे देखिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तराखंड के अंतर्गत M L H P M L H P community health officer C H O के रिक्त पदों पर integrated curriculum of BSc nursing and post basic nursing course से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की प्रवेश परीक्षा हेतु हेमवती नंदन बहुगुणा उत्तराखंड चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय को देखिए ये जो पूरा एग्जाम कंडक्ट करवा रही है ये दोस्तों हेमवती नंदन बहुगुणा उत्तराखंड चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय की तरफ से आप लोगों की एग्जाम करवाई जाएगी, सब कुछ यहाँ पे करवाया जाएगा। बाकी जब आप लोगों का काउंसलिंग होगा तो ये दोस्तों UK NHM जो है आप लोगों की काउंसलिंग करने वाली है। और जो वैकेंसी की डिटेल्स है ये दोस्तों जो उत्तराखंड चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय की यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है वहाँ पर पब्लिश की जाएगी। तो ये सब कुछ यहाँ पे आप लोग चेक कर लो। दोस्तों M L H P C H O officer की यहाँ पे वैकेंसी है जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेट मेंशन किए गए हैं। आप लोग देखो तो 17 दिसंबर से आप लोगों का ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। आप लोग दोस्तों 26 दिसंबर 2021 शाम को 3 बजे तक जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है यह आप लोग 28 दिसंबर शाम को 4 बजे से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकती हो। इसके बाद जो आप लोगों का एग्ज़ाम होगा 3 जनवरी 2022 को सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे के बीच में 2 घंटे का आप लोगों का एग्ज़ाम होगा। और परीक्षा का जो रिजल्ट है 5 जनवरी को पब्लिश किया जाएगा। और जो काउंसलिंग होगा और जो काउंसलिंग की वैकेंसी की जो डिटेल्स है ये दोस्तों विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है वहाँ पे पब्लिश की जाएगी 5 जनवरी के बाद। तो दोस्तों 5 जनवरी के बाद ही कंफर्म होगा कि कितनी वैकेंसी है। इसके बाद यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है, आप लोग चेक कर लेना। आप नीचे देखोगे तो बता दें दोस्तों क्वालिफिकेशन के बारे में, तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तराखंड के अंतर्गत अगर आपने जो है बीएससी नर्सिंग कर रखा है एवं पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इसमें जो है BSc nursing post basic BSc nursing जो है अप्लाई करेंगे। लेकिन नीचे आओगे तो बोला जा रहा है कि राज्य के समस्त नर्सिंग कॉलेज पब्लिक प्राइवेट एवं एम्स ऋषिकेश से अगर आपने उत्तीर्ण किया है तो आप लोग अप्लाई करोगे। साथ ही अगर आप लोग उत्तराखंड के मूल निवासी हो और दूसरे राज्य में आपने बीएससी नर्सिंग किया है या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग किया है तो भी आप लोग फॉर्म को अप्लाई यहाँ पे कर सकती हो, लेकिन उत्तराखंड के मूल निवासी यहाँ पे होना चाहिए। बाकी जो दूसरे स्टेट वाले हैं फॉर्म नहीं अप्लाई कर पाएंगे क्योंकि उत्तराखंड का यहाँ पे मूल निवासी मांगा गया है। बाकी मिनिमम क्वालिफाई मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करें या मिनिमम एज क्राइटेरिया की बात कर लें तो इसमें जो एज क्राइटेरिया है 21 वर्ष है, 1 जनवरी 2021 को आपकी एज काउंट की जाएगी और अधिकतम जो है 42 वर्ष आपकी एज होनी चाहिए, उससे ज़्यादा आपकी नहीं होनी चाहिए। इसमें ओबीसी वालों को 3 वर्ष की छूट मिलेगी और एससी और एसटी वालों को 5 वर्ष की छूट मिलने वाली है। बाकी आप लोग यहाँ पे चेक कर लेना। अब यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है जिसकी जानकारी हम आपको देने वाले हैं, जैसे कि आपको बता दें।
एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में तो यहाँ पे दोस्तों C H O M L H P के लिए जो है, जो लिखित प्रवेश परीक्षा होगी, इसका जो है पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस है और सभी के लिए एप्लीकेशन फ़ीस देना होगा, चाहे जो भी आपकी कैटेगरी हो। और इसमें जो है देखिए तो बता दें तो जो आप लोगों का E W S S C S T O B C प्रमाण पत्र लगेगा, यह उत्तराखंड का ही होने वाला है, होने चाहिए। अब इसमें देखिए आप लोगों का ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा, जिसमें दोस्तों देखिए तो जो आपका नर्सिंग है उससे जो है सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 120 मिनट का समय होगा, एक क्वेश्चन जो है एक नंबर का होगा। और ये आप लोगों की जो तैयारी है मनीष पाठशाला यूट्यूब चैनल पर कराई जाएगी, तो जाके सब्सक्राइब कर लेना। अब यहाँ पे जो है कुल टोटल सौ क्वेश्चन होंगे, 120 मिनट का समय होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और सबसे अच्छी बात है आंसर शीट का जो कार्बन कॉपी है, जो डुप्लीकेट है, वो आपको दिए जाएंगे। और फिर जो है आप लोग जब आपका आंसर शीट जारी किया जाएगा उसमें अपना चेक कर सकते हो। तो देखिए एक जो डुप्लीकेट कार्बन कॉपी है आपको दे दी जाएगी, बाकी जो आपका ओरिजिनल आंसर शीट है उसे ले लिया जाएगा और जो आप लोगों का क्वेश्चन पेपर है, क्वेश्चन पेपर है उसे भी आपको दिया जाएगा। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट था। बाकी दोस्तों बता दें तो लिंक जो है आपका एक्टिवेट हो चुका है। अब एग्जाम सेंटर के बारे में बात करें तो दो एग्जाम सेंटर होने वाला है। C H O M L H P दो हज़ार इक्कीस में लिखित परीक्षा में सम्मिलित निम्नलिखित केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। नंबर वन देहरादून, हल्द्वानी। तो दो परीक्षा केंद्र है। जब आप लोग फॉर्म को अप्लाई करोगे तो वहाँ पे परीक्षा केंद्र कोड आपको डालना होगा। अगर आप लोग नंबर वन डालोगे तो आपका एग्जाम जो है देहरादून होगा, अगर नंबर टू डालोगे तो फिर आपका हल्द्वानी एग्जाम होगा। तो दो सेंटर है, आप लोग चूज कर लेना। बाकी और भी देखिए यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन बोला जा रहा है कि जो वैकेंसी की डिटेल्स है आपको बाद में बताई जाएगी। बाकी जो आपकी एज क्राइटेरिया है दोस्तों, एज क्राइटेरिया जो है यह एक जनवरी 2021 को काउंट की जाएगी और कम से कम जो है आप लोगों का जो एज है इक्कीस वर्ष होना चाहिए, अधिकतम बयालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर आपकी category O B C, S C, S T है तो फिर आपको तीन वर्ष या पाँच वर्ष की छूट मिलने वाली है। क्लियर है दोस्तों? तो देखिए हमने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लो। थैंक यू दोस्तों, कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है नीचे कमेंट कर दो। इसमें BSc nursing, post basic BSc nursing जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आप लोग देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।